हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Sumit and welcome to my channel. तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं सबसे आखिरी चैप्टर Unit-1 का, और इसके बाद ये पूरी यूनिट खत्म हो जाएगी। नोट्स आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएंगे, जाके डाउनलोड कर लेना, कल मैं अपलोड कर दूंगा। तो आज हम सबसे लास्ट चैप्टर देखने वाले हैं जिसमें हम Correlation के बारे में पढ़ेंगे। हालांकि ये जितने भी टॉपिक मैंने आपको पढ़ाए हैं अब तक सारी यूनिट में, उसमें से मुश्किल से एक दो क्वेश्चन आते हैं, तो मैं आपको बाद में बता दूंगा कि कौन-कौन से क्वेश्चन आपको जो है तैयार करने हैं, यानी कौन-कौन से फॉर्मूले आपको याद करने हैं जिससे रिलेटेड क्वेश्चन आ जाते हैं। तो उनके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले इस चैप्टर के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो इस टॉपिक को मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ाऊंगा क्योंकि बहुत ही कम चांस है कि यहाँ से कोई एक आध क्वेश्चन आ जाए। बस यहाँ पे मैं आपको दो फॉर्मूलाओं के बारे में बताऊंगा और एक आध क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगा, जिससे आपका ये वाला जो पोर्शन है वो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो Correlation होता क्या है? सिंपली Correlation को आप ऐसे समझ लो कि जो दो वेरिएबल्स दिए हुए हैं उनके बीच में क्या रिलेशनशिप है, तो उस चीज़ को बताता है हमारा Correlation. यानी डेफिनेशन के हिसाब से देखें तो एक correlation is a linear relationship between two variables. तो दो वेरिएबल्स के बीच की रिलेशनशिप को हम क्या बोलते हैं? Correlation बोलते हैं, ठीक है। और ये जो Correlation होता है तो इसे हम क्या बोलते हैं? Linear association between two variables. कहने का मतलब साफ साफ यही है कि दो वेरिएबल्स के बीच की रिलेशनशिप को हम Correlation बोलते हैं। सिंपल आपको डेफिनेशन याद रखनी है बस। और नेक्स्ट, ये जो Correlation की जो थ्योरी है, ये एक साइंटिस्ट थे Karl Pearson, जिन्होंने क्या है कोफिशिएंट ऑफ Correlation की थ्योरी दी थी। तो ये क्या एक बायोमेट्रिशियन के साथ साथ एक स्टैटिस्टिशियन भी थे, ठीक है। तो इन्होंने क्या है इस थ्योरी को दिया था। और Karl Pearson ने क्या है इस थ्योरी को दिया था, तो उसकी वजह से इसका नाम जो है, इस टेक्निक का नाम क्या है, पियर्सोनियन कोफिशिएंट ऑफ Correlation भी है, ठीक है। और साथ में इसे हम डिनोट करते हैं किससे, स्मॉल are से। तो ये चीज़ बस आपको ध्यान रखनी है, इतना ही पोर्शन आपको पढ़ना जरूरी है। बाकी ये जो Karl Pearson, uh, coefficient of relation theory है, तो दो दो नंबर में डेफिनेशन पूछ ली जाती है, तो उसके हिसाब से आप जो है याद कर सकते हो। बाकी इसमें ज़्यादा आपको कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, थोड़े से इसकी प्रॉपर्टीज वगैरह दी हैं तो आप वो रीड कर सकते हो। और बढ़ते हैं नेक्स्ट कैलकुलेशन पार्ट की तरफ। तो एक आध बहुत ही कम चांस है, मैं बोलता हूँ कि 90% चांस नहीं है कि इसमें से एक आध क्वेश्चन आए, तो आप जो है 10% को लेके चलो और एक, एक आध दो क्वेश्चन मैं आपको करा देता हूँ कि कैसे आपको सॉल्व करना है और कैसे आपको Correlation निकालना है और किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो उसके बारे में मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ और एक दो क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले मेथड के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ क्या है, तीन जो मेथड यूज किए जाते हैं, एक होता है हमारा डायरेक्ट मेथड और दूसरा होता है हमारा शॉर्टकट मेथड, जो यहाँ पे दिया हुआ है, ये रहा शॉर्टकट मेथड, ये इसका फॉर्मूला है, आपको दिख रहा है शॉर्टकट, लेकिन फॉर्मूला इसका काफ़ी लॉन्ग है, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। और तीसरा है हमारा स्टेप डेविएशन मेथड। तो ये क्या है, जो स्टेप डेविएशन मेथड है ये काफ़ी लेंथी है, तो इससे रिलेटेड हम कोई क्वेश्चन नहीं करेंगे और इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा भी नहीं जाएगा स्टेप डेविएशन से। ज़्यादातर चांस है अगर कोई भी क्वेश्चन इसमें से आया तो, तो उसमें क्या है आपको शॉर्टकट मेथड से करने के लिए बोला जा सकता है, ठीक है। या फिर क्या है कोई क्वेश्चन में अगर नहीं दिया है पर्टिकुलर किसी मेथड से सॉल्व करने के लिए, तो आपको जो पसंद आए, जैसे डायरेक्ट मेथड आपको ज़्यादा आसान लगता है तो आप उससे कर दो, शॉर्टकट आसान लगता है तो उससे कर दो, ठीक है। लेकिन क्या है यहाँ पे जो स्टेप डेविएशन मेथड है तो ये काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाता है और क्वेश्चन पेपर में इस तरह के क्वेश्चन नहीं दिए जाते हैं जिसमें बहुत ज़्यादा टाइम लग जाए उसे करने में, ठीक है। तो स्टेप डेविएशन मेथड को हम यहाँ पे कवर नहीं करेंगे क्योंकि ये ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी होता तो मैं आपको ज़रूर करवाता। यहाँ पे हम शॉर्टकट मेथड को अच्छे से पढ़ेंगे और एक हमारा जो डायरेक्ट मेथड है, ठीक है, ये वाला।
तो इसको हम जो है पढ़ेंगे, ठीक है। और दोनों के जो एक एक क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आखिर जो है पूछा क्या जाता है और किस तरीके से सॉल्व करना है। चलिए, तो यहाँ पे एक क्वेश्चन दिया है। अब मैं आपको क्वेश्चन के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ कि क्वेश्चन जो है कैसे पूछ लिया जाता है कि calculate correlation using direct method. Simple है, तो आपको डायरेक्ट मेथड से इसमें Correlation जो है फाइंड करना है। यहाँ पे हमारा डेटा दिया हुआ है। बेसिकली ये जो Correlation वाली थ्योरी है, इसमें क्या करते हैं हम कि दो डेटा लेते हैं, यानी दो वेरिएबल्स लेते हैं और उनको हम सॉल्व करते हैं और फिर उनके बीच की रिलेशनशिप को देखते हैं कि उनके बीच में रिलेशनशिप क्या है। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन में क्या है, जो डेटा दिया है वो क्या है, दो वेरिएबल्स दिए हैं इसमें, एक एक्स दिया है और एक वाई दिया है। तो दोनों वेरिएबल्स को हम जो सॉल्व करेंगे और फिर क्या है जो आंसर निकलेगा तो वो क्या हमारा रिलेशनशिप होगी इन दोनों वेरिएबल्स के बीच में। नेक्स्ट यहाँ पे एक और चीज़ जो ध्यान रखने वाली है कि यहाँ पे जो डेटा दिया हुआ है इसमें कैपिटल एक्स और कैपिटल वाई होती है, लेकिन इसका जो फॉर्मूला होता है उसमें स्मॉल एक्स और स्मॉल वाई होते हैं, स्मॉल एक्स स्मॉल वाई। जैसा कि आप देख रहे हो, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है हमेशा। तो डेटा जो दिया हुआ है क्वेश्चन में उसमें कैपिटल रहेगा और जो फॉर्मूला जो हम यूज करेंगे उसमें हमारा स्मॉल रहेगा। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे कैलकुलेट करना है और क्या-क्या चीज़ें हमको ध्यान रखनी है। चलिए तो फॉर्मूले से शुरुआत करते हैं और यहाँ पे हमने एक टेबल बना लिया है जिसमें हमने एक वेरिएबल एक्स ले लिया है और एक वेरिएबल वाई जो हमारा ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया हुआ है। अब पहले हम फॉर्मूला देखते हैं कि फॉर्मूले में क्या-क्या पूछा है, उसके हिसाब से हम यहाँ पे क्या है कॉलम बनाएंगे। सबसे पहले आपको स्मॉल एक्स निकालना है, ठीक है। तो एक कॉलम हमारा स्मॉल एक्स का बनेगा। ये स्मॉल और कैपिटल वाला जो, अ, सिस्टम है ये आपको ध्यान रखना है, इसे भूलना नहीं है आपको। नहीं आप ऐसा ना हो कि कहीं कैपिटल बना दें कहीं स्मॉल बना दें, जो चीज़ है बस वही आपको करनी है। सेकंड हमें जो स्मॉल वाई भी फाइंड करना है यहाँ पे, ठीक है, स्मॉल वाई दिया है। फिर हमें क्या है एक्स वाई फाइंड करना है, ठीक है, क्योंकि सम ऑफ एक्स वाई दिया है तो हमें क्या है एक्स वाई भी फाइंड करना है यहाँ पे। और नेक्स्ट हमें क्या दिया हुआ है, एक्स स्क्वायर दिया है तो हमें एक्स स्क्वायर निकालना है। और फिर हमें क्या है वाई स्क्वायर निकालना है। तो ये इतनी सारी चीज़ें हमें निकालनी है, ठीक है। तो जल्दी से मैं लाइनें खींच देता हूँ। चलिए अब इससे पहले हम इसे सॉल्व करें, आपको ज़रूरी चीज़ें और बता देता हूँ कि स्मॉल एक्स हम कैसे निकालेंगे। स्मॉल एक्स निकालने का यहाँ पे जो सिस्टम होगा वो होगा हमारा small x equal to x minus x bar, ठीक है। ये हमारा स्मॉल एक्स है, ये कैपिटल एक्स और ये हमारा एक्स बार है। तो ऐसे हमारा एक्स निकलेगा। और सेम हमें जो है वाई निकालना है, स्मॉल वाई, तो ये कैसे निकलेगा, कैपिटल वाई माइनस वाई पे बार, ठीक है। तो ये दोनों फॉर्मूले हम यूज करेंगे। अब सबसे पहला काम हम यही कर लेते हैं कि पहले एक्स निकाल लेते हैं। तो एक्स निकालने के लिए, स्मॉल एक्स निकालने के लिए हमें क्या है, पहले एक्स बार निकालना पड़ेगा। तो एक्स बार आपको कैसे निकालना है, simply x bar equal to sum of x upon n. आपको तो पता ही है मीन कैसे निकालते हैं, तो इस तरीके से आपको मीन निकाल लेना है पहले। तो इसे हम जब सम करेंगे तो क्या आएगा हमारा सम ऑफ एक्स, ठीक है, कि ये जो एक्स वेरिएबल्स दिए हैं यहाँ पे तो इन सबको सम करना है। तो इन सबको सम करने के बाद क्या आएगा देख लेते हैं पहले।
तो मैंने कैलकुलेट कर लिया है, सम ऑफ एक्स करेंगे हम तो कितना आएगा, थर्टी फाइव आएगा। तो यहाँ पे लिख लेते हैं थर्टी फाइव। और एन कितना है हमारा यहाँ पे, ये कितने नंबर्स है, ये सेवन है, यानी ये सेवन ऑब्जर्वेशन है हमारे। तो आपको क्या करना है, सेवन से डिवाइड कर देना है, कितना आएगा आपका, फाइव आएगा। तो एक्स बार हमारा कितना आया, फाइव। सेम आपको इसी तरीके से वाई निकाल लेना है, ठीक है। तो वाई निकालने के लिए हम क्या करेंगे सिंपल, तो y bar equal to sum of y upon n, ठीक है। सेम आपको एक्स बार आपने निकाला है, ऐसे ही आपको वाई बार निकालना है। तो वाई सम ऑफ वाई क्या दिया हुआ है यहाँ पे, सेवेंटी, और एन कितना दिया है हमारा, सेवन, ठीक है। तो सिंपल कितना आएगा, टेन आएगा। तो यहाँ पे हमारी दोनों चीज़ निकल आई हैं, वाई निकल आया है हमारा और यहाँ पे क्या है, एक्स बार निकल आया। अब सिंपली आपको क्या करना है यहाँ पे, बिल्कुल आपको ऐसे ही, बिल्कुल आपको आसान तरीके से, यानी एक्स हमें निकालना था तो हमने क्या किया, एक्स माइनस एक्स बार, और वाई निकालना था तो क्या किया, वाई माइनस वाई बार। अब सिंपल बस आपको वैल्यूज को जो है पुट करते जाना है। जैसे एक्स माइनस एक्स बार जब हम करेंगे तो हमारा एक्स आ जाएगा स्मॉल एक्स, ठीक है। तो ये रही हमारी एक्स की वैल्यू, और एक्स बार हमारा कितना आया था, फाइव आया था। तो सिंपल अब आपको क्या करते जाना है, तो एक्स की जितनी वैल्यू दी है इन सभी में से क्या करना है, हमें फाइव को माइनस करना है। तो टू में से फाइव को माइनस करेंगे तो कितना आएगा, माइनस थ्री। थ्री में से करेंगे तो माइनस टू, फोर में से करेंगे तो माइनस वन, फाइव में से करेंगे तो जीरो, और सिक्स में से करेंगे तो वन आ जाएगा, सेवन में से करेंगे तो टू आ जाएगा, और एट में से करेंगे तो थ्री आ जाएगा। सेम आपको ऐसे ही आपको स्मॉल वाई निकालना है, उसके लिए आपको क्या करना है, जो वाई की वैल्यू दी है इसमें से आपको वाई बार जो हमने निकाला है, कितना निकाला है, टेन, ये आपको माइनस करते जाना है। तो फोर में से टेन को माइनस करेंगे कितना आएगा, माइनस सिक्स, और सेवन में से करेंगे तो माइनस थ्री, एट में से करेंगे तो माइनस टू, और नाइन में से करेंगे तो माइनस वन, और इसमें से टेन में से टेन गया तो जीरो, और फिर हमारा आ जाएगा फोर्टीन में से टेन गया तो फोर, और एटीन में से टेन गया तो एट। ये निकला ये आपकी दोनों चीज़ें। अब आपको एक्स वाई निकालना है, इसके लिए आपको क्या करना है, एक्स और वाई को जो मल्टीप्लिकेशन कर देना है आपस में। तो सिक्स का थ्री से करेंगे एटीन आएगा, थ्री का टू से करेंगे तो कितना आएगा सिक्स, टू का वन से करेंगे तो टू, वन का जीरो से करेंगे तो कितना आएगा जीरो, जीरो का वन से करेंगे तो फिर से जीरो, फोर का टू से करेंगे एट, एट का थ्री से करेंगे ट्वेंटी फोर। ये निकला है एक्स वाई। अब आपको क्या निकालना है, एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर के लिए हम क्या करेंगे, जितनी भी यहाँ पे एक्स की वैल्यू दी है इन सभी का स्क्वायर कर देंगे। तो उसका पहले थ्री का करेंगे तो कितना आएगा नाइन, टू का करेंगे तो फोर, वन का करेंगे वन, जीरो का करेंगे जीरो, ठीक है, और वन का करेंगे फिर से वन आएगा, और टू का करेंगे तो फोर आएगा, और थ्री का करेंगे तो कितना आएगा नाइन। सेम आपको वाई स्क्वायर के लिए आपको वाई की वैल्यू जितनी भी दी है उन सभी का आपको स्क्वायर कर देना है। सिक्स, तो सिक्स का करेंगे थर्टी सिक्स आएगा, थ्री का करेंगे हमारा नाइन आएगा, और फिर टू का करेंगे तो फोर आएगा, वन का करेंगे वन आएगा, जीरो का करेंगे जीरो आएगा, फोर का कराएंगे कितना आएगा सिक्सटीन, एट का कराएंगे कितना आएगा सिक्सटी फोर। सारी वैल्यू हमारी आ गई है। अब आपको जस्ट क्या करना है, फॉर्मूले में पुट कर देना है सारी की सारी वैल्यू को। अब यहाँ पे आपको देखना है कि टोटल कौन कौन से करनी है। तो सम ऑफ एक्स वाई चाहिए हमें, यानी सम ऑफ एक्स वाई चाहिए, तो ये हमारा आ जाएगा कितना फिफ्टी एट। आप जब टोटल करोगे फिफ्टी एट ही आएगा, ठीक है। और हमें क्या चाहिए, सम ऑफ एक्स स्क्वायर चाहिए, तो इन इनको भी हमें जो टोटल करना होगा सम ऑफ एक्स स्क्वायर, तो इसका आएगा आपका ट्वेंटी एट। और फिर आपको वाई स्क्वायर करना है, सम ऑफ वाई स्क्वायर, तो कितना आ जाएगा थर्टी, वन थर्टी। ये तीनों निकल आई हैं, बस अब आपको फॉर्मूले में पुट कर देना है, आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कैसे आपको पुट करना है। तो ये रहा हमारा formula, sum of X Y हमारा कितना निकला है फिफ्टी एट, तो आपको क्या रख देना है fifty eight upon under root of क्या रखना है हमें, सम ऑफ एक्स स्क्वायर कितना निकाला है हमने, सम ऑफ एक्स स्क्वायर ये आया हमारा ट्वेंटी एट, तो ट्वेंटी एट आ गया। और ये जो पॉइंट लगा है इसका मतलब मल्टीप्लाई होता है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, वाई स्क्वायर दिया हुआ है तो उसका आपको सम करना है, ठीक है। तो वहाँ पे ऑलरेडी दिया हुआ है वन थर्टी, तो पुट कर देना है। अब क्या है, आपको सिंपली बस इन्हें कैलकुलेट कर देना है। तो मैं यहाँ पे एक लाइन खींच देता हूँ। अब आपको क्या करना है, सिंपली इक्वल टू फिफ्टी एट हमारा दिया हुआ है ऑलरेडी, बाकी आपको अंडर रूट को आपको सॉल्व कर देना है, ठीक है। तो कितना आएगा हमारा, आ, इसके अंदर आ जाएगा, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ट्वेंटी एट और वन थर्टी को, तो आ जाएगा थ्री सिक्स फोर जीरो। अब नेक्स्ट आपको क्या करना है, सिंपली फिफ्टी एट अपॉन, अब अंडर रूट की वैल्यू को आप निकाल लो, ठीक है। तो निकालने का मैंने आपको तरीका बताया कि कोई भी आप रैंडम वैल्यू ले लो जिसका हमारा लगभग इतना स्क्वायर आ जाए, ठीक है। तो जैसे हम सिक्सटी और सिक्सटी का करेंगे, ठीक है, तो सिक्सटी और सिक्सटी का करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री सिक्स डबल जीरो, लगभग इतना ही हमारा आ गया है। तो और अब हम क्या है सिक्सटी वन का करके देख लेते हैं। तो सिक्सटी वन और सिक्सटी वन का करेंगे तो कितना आ जाएगा थ्री सेवन टू वन। तो इससे ये आगे निकल गया अगर हमने सिक्सटी वन का किया है तो। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे सिक्सटी का ही ले लेंगे, ठीक है। तो सिक्सटी पॉइंट हम कुछ वैल्यू ले लेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा थ्री सिक्स फोर जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हमने सिक्सटी पॉइंट थ्री ले लिया है, ठीक है। अब आपको सिंपली क्या करना है, बस आपको डिवाइड कर देना है सिक्सटी पॉइंट थ्री से फिफ्टी एट को, तो कितना आ जाएगा हमारा जीरो पॉइंट नाइन सिक्स लगभग। तो आपको क्या है अप्रॉक्स लिख देना है इसके आगे जो भी वैल्यू आपको निकालनी है, ठीक है। जो भी आपका आंसर आया उसके आगे अप्रॉक्स लिख दो, तो वो क्या है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और आंसर भी हमारा लगभग इतना ही आएगा। तो ये हमारा पहला तरीका हो गया डायरेक्ट मेथड का। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जिसमें हम क्या है शॉर्टकट मेथड को यूज करेंगे और ये वाला जो फॉर्मूला दिया हुआ है इसमें सारी वैल्यू को पुट करेंगे। तो ये दो ही मेथड आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे शॉर्टकट में पूछा जाता है तो शॉर्टकट से करिए, अगर आपसे कोई मेथड नहीं पूछा जाता है तो आप डायरेक्ट से कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और बहुत ही कम चांस है कि एक आध क्वेश्चन इसमें से आएगा, इसलिए मैं ज़्यादा इसे सीरियस नहीं ले रहा, तो आपको भी नहीं लेना है। तो बस यहाँ पे क्या है सिंपली डेटा दिया है, दो वेरिएबल्स यहाँ पे दिए हुए हैं, फॉर्मूला हमारा ये रहा। अब बस आपको क्या है पहले एक टेबल बना लेनी है। चलिए तो आप फॉर्मूले के हिसाब से यहाँ आप कॉलम बना लेते हैं कि आपको क्या क्या निकालना है। तो आपको जो है यहाँ पे सबसे पहले ये वाला पार्ट देखना है, तो आपको dx निकालना है और dy निकालना है। तो दो कॉलम हमारे बन जाएंगे, एक dx का और एक हमारा dy का।
ठीक है सर। दूसरा हमारा क्या बनेगा, आ, ये बनेगा हमारा d x into d y, ठीक है। तो एक हमारा डी एक्स का तो बन ही गया, तो d x into d y ये हमारा एक अलग बनेगा, ये बन जाएगा हमारा d x multiply by d y, ये मल्टीप्लाई ये इसे आप एक्स में समझ लेना, ठीक है। ये बन गया। अब तीसरा हमारा किसका बनेगा, डी एक्स स्क्वायर का, तो ये हमारा बनेगा डी एक्स स्क्वायर। और फिर हमारा एक किसका बनेगा, ये बनेगा हमारा डी वाई स्क्वायर का, ये रहा हमारा डी वाई स्क्वायर, ठीक है, सॉरी ये वाला डी वाई स्क्वायर। बस आपको इतने सारे कॉलम बनाने हैं, ठीक है। तो फॉर्मूले में से देख के ही हम कॉलम बनाते हैं, तो आपको फॉर्मूला ध्यान रखना है हमेशा। तो जल्दी से मैं लाइनें खींच लेता हूँ। चलिए, तो डी एक्स कैसे निकालते हैं, डी एक्स निकालने का क्या फॉर्मूला रहता है, एक्स माइनस ए रहता है। तो एक्स में से हम क्या है, कोई भी एक एज्यूम्ड मीन ले लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे मिड वैल्यू हम ले लेते हैं। तो एक्स के लिए हमने एज्यूम्ड वैल्यू ले ली। अब डी एक्स निकालने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, एक्स की सारी वैल्यू में से एट को माइनस करते जाएंगे तो हमारा डी एक्स आ जाएगा। तो कैसे करना है आपको, फोर में से एट माइनस करेंगे कितना आएगा, माइनस फोर, सिक्स में से करेंगे एट माइनस तो माइनस टू, एट में से एट गया तो जीरो, और फिफ्टीन में से एट गए तो कितने बचे सेवन, और ट्वेंटी में से एट गए कितने बचे ट्वेल्व। सेम आपको इसी तरह से डी वाई के लिए निकालना है। तो हमें क्या करना है, पहले एक एज्यूम्ड हमें मीन कहाँ से लेना है, वाई में से, तो ये हमने ए ले लिया। अब आपको वाई की वैल्यू में से ए को घटाते जाना है, तो हमारा क्या आ जाएगा, डी वाई आ जाएगा। तो सिंपल बिल्कुल, तो टेन में से हमारा ट्वेंटी का कितना बचा, माइनस टेन, फिफ्टीन में से ट्वेंटी गया माइनस फाइव, और ट्वेंटी में से ट्वेंटी गया जीरो, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी गया कितना बचा फाइव, और थर्टी में से ट्वेंटी का कितना बचा टेन। तो दोनों चीज़ें आ गई हमारी, डी एक्स आ गया और डी वाई आ गया। अब d x into d y चाहिए तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो टेन और फोर का करेंगे तो कितना आएगा फोर्टी, टू और फाइव का करेंगे टेन आ जाएगा, जीरो का जीरो से करेंगे जीरो आ जाएगा, सेवन का फाइव से करेंगे थर्टी फाइव, ट्वेल्व का टेन से करेंगे कितना आ जाएगा वन ट्वेंटी आ गया हमारा। अब डी एक्स स्क्वायर चाहिए तो क्या करेंगे, डी एक्स की सारी वैल्यू को हम स्क्वायर कर देंगे तो डी एक्स स्क्वायर आ जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, तो फोर का स्क्वायर करेंगे कितना आएगा सिक्सटीन, टू का करेंगे कितना आएगा फोर, जीरो का करेंगे जीरो आएगा, सेवन का करेंगे फोर्टी नाइन, ट्वेल्व का करेंगे वन फोर्टी फोर। सिंपल बिल्कुल। अब डी वाई स्क्वायर के लिए डी वाई का आपको क्या करना है, स्क्वायर कर देना है। टेन का करेंगे कितना आएगा हंड्रेड, फाइव का करेंगे ट्वेंटी फाइव, जीरो का करेंगे जीरो, फाइव का करेंगे फिर से ट्वेंटी फाइव, टेन का करेंगे कितना आएगा हंड्रेड। बस सिंपल। अब आपको फॉर्मूले में देख लेना है क्या क्या चाहिए, उस हिसाब से हम सबको जो है काउंट कर लेते हैं। सबसे पहले क्या आपको डी एक्स चाहिए, तो सम ऑफ डी एक्स हम निकाल लेते हैं यहाँ पे। तो सम ऑफ डी एक्स आएगा हमारा थर्टीन। फिर हमें डी वाई चाहिए तो सम ऑफ डी आई भी निकाल लेंगे, तो कितना आएगा जीरो, जीरो ही आएगा जब आप इसे कैलकुलेट करोगे। नेक्स्ट हमें क्या है, D x into D Y चाहिए तो टू जीरो फाइव आएगा। और नेक्स्ट चाहिए हमें क्या, डी एक्स स्क्वायर, तो कितना आएगा हमारा दो सौ तेरह। और नेक्स्ट हमें क्या चाहिए, डी वाई स्क्वायर चाहिए, तो ये हमारा आएगा टू फिफ्टी। तो सारी वैल्यू आ गई है, बस आपको फॉर्मूले में पुट करना है सिंपली।
तो ये रहा हमारा फॉर्मूला। अब वैल्यू को आपको पुट कर देना है। सम ऑफ डी एक्स और डी वाई चाहिए तो कितना आएगा हमारा, ये आ गया हमारा 205। जैसा कि मैंने यहाँ पे निकाला है, sum of D x D Y कितना हो गया 205, तो 205 आपको इस तरीके से लिख देना है। माइनस डी एक्स कितना आया हमारा, सम ऑफ डी एक्स, ये आया हमारा 13, तो सिंपली आपको 13 लिख देना है और फिर आपको मल्टीप्लाई कर देना है किससे, ये आएगा हमारा डी वाई हमारा आया सम ऑफ डी ए कितना जीरो आया था, ठीक है। तो आपको देखते आना है टेबल में, बाकी सब ईजी है। तो और ये आएगा हमारा अपॉन फाइव, ठीक है। सिंपल आपको लगा देना है ये, और फिर आपको अंडर रूट में कुछ वैल्यू आपको और रखनी है। तो डी एक्स स्क्वायर हमारा कितना आया था, ये आया था हमारा 213 माइनस डी एक्स का और सम ऑफ डी एक्स हमारा कितना आया था 13, तो आपको 13 का स्क्वायर कर देना है और अपॉन में आ, कितना आया था हमारा, एन कितना था हमारा 5 था, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारे 5 थे, तो ये आ गया। बाकी आपको मल्टीप्लाई करना है, फिर आपको एक अंडर रूट लगाना है। डी वाई स्क्वायर कितना था हमारा 250 माइनस और डी वाई का और सम ऑफ डी वाई कितना था जीरो था हमारा, ठीक है, जीरो का स्क्वायर अपॉन फाइव। बस आपकी सारी वैल्यू आ गई। बस आपको अब सिंपली सॉल्व करते जाना है। सॉल्व करने के लिए क्या करना है आपको, सबसे पहले 205 इस पूरे वैल्यू को जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा जीरो आएगा, तो उसे लिखने की ज़रूरत नहीं है आपको। नीचे हमने लगाया और फिर हमने अंडर रूट के अंदर वाली वैल्यू सॉल्व करनी है, तो फिर आएगा हमारा 213 माइनस थर्टीन का स्क्वायर करेंगे 169 अपॉन फाइव मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा हमारा 250, और जब इस वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो जीरो आएगा, ठीक है। तो आपको कुछ नहीं करना है। नेक्स्ट हम करेंगे, क्या करेंगे इससे आगे का, तो नेक्स्ट आएगा हमारा 205 अपॉन अंडर रूट ऑफ, तो नेक्स्ट हम क्या करेंगे, 5 से हम इस वैल्यू को डिवाइड करेंगे और फिर 213 में से उस वैल्यू को घटा देंगे, तो हमारा लगभग आएगा कितना 179.2 मल्टीप्लाई बाई एक और हमारा स्क्वायर रूट अंदर 250। यहाँ तक आ रहा है आपको, यहाँ तक आ ही रहा होगा समझ में, कोई दिक्कत नहीं है, सिंपल कैलकुलेशन वाला पार्ट है। और नेक्स्ट हम बात करेंगे तो इक्वल्स टू अब क्या आएगा हमारा 205 अपॉन वन सेवन नाइन को जब हम अंडर रूट इसका हटाएंगे तो कितना आएगा हमारा, लगभग 13 आएगा। मैंने निकालने का तरीका आपको बता दिया है कि बस आपको सोचना है कि 179 किस किसका मतलब स्क्वायर स्क्वायर होता है या फिर उसके आसपास की जो कौन सी डेट होती है जिनका 179 होता है, ठीक है। तो ऐसी डेट हमारी 13 होती है, 13.5 का जब हम स्क्वायर करेंगे तो लगभग इतनी वैल्यू आएगी, तो आपको सोच के लिखना है। मल्टीप्लाई बाई आप 250 का भी हटाओगे, ठीक है, तो लगभग 15.9 आएगा, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। और नेक्स्ट जब हम करेंगे तो 205 अपॉन 214.65 आएगा, जब इन दोनों को हम जो है मल्टीप्लाई करेंगे आपस में, और फिर हमारा इन दोनों को जब हम डिवाइड कर देंगे तो आएगा हमारा 0.96। ये हमारी अप्रॉक्स वैल्यू है।
तो अप्रॉक्स आपको लिख देना है जब भी कोई पॉइंट में वैल्यू आती है। तो ये शॉर्टकट मेथड हो गया, एक मैंने आपको डायरेक्ट वाला बता दिया कि डायरेक्ट आपको कैसे करना है, ठीक है। तो डायरेक्ट मेथड वाले एक हमारा हो गया। और नेक्स्ट इसमें एक और स्टेप डेविएशन मेथड आता है जो कि बहुत ज़्यादा लेंथी है। इसमें बस फॉर्मूला हमारा सेम शॉर्टकट वाला ही रहेगा, बस आपको जो जगह जगह पे D X dash Y dash X dash Y dash ऐसे आपको लगाना है और इन सबकी भी अलग अलग वैल्यू निकलेगी। और डी एक्स डैश की निकालने के लिए हम क्या करते हैं, डी एक्स अपॉन सी कर देते हैं, यानी एक कॉमन वैल्यू हम उसमें से लेंगे डेटा में से, तो हमारा जो है डी एक्स डैश आ जाएगा। लेकिन आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है, ये फॉर्मूला काफ़ी कम पूछा जाता है, मतलब पूछा ही नहीं जाता। एक भी क्वेश्चन Correlation से हमारा नहीं बनता है, और अगर बनता भी है तो आप डायरेक्ट मेथड से सिंपली सॉल्व कर देना, है ना, या फिर शॉर्टकट आपको अच्छा लग रहा हो तो शॉर्टकट से कर देना, लेकिन स्टेप डेविएशन मेथड का कभी नहीं पूछा जाता। तो ये था हमारा ये वाला चैप्टर Correlation वाला। इसमें एक multiple correlation और है, ठीक है, वो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, थियोरेटिकल पार्ट है उसमें, और उसमें भी एक आध फॉर्मूला है, तो वो मैं आपको नोट्स में प्रोवाइड करा दूंगा। बाकी आपको अलग से जो है उसे करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, उससे क्वेश्चन बनता ही नहीं है हमारा, तो उसे आपको करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन नोट्स में मैं आपको प्रोवाइड करूंगा तो थोड़ा थोड़ा पढ़ लेना। बाकी ऐसे ही सेम हमारा यूनिट टू से भी एक आध दो क्वेश्चन ही आएंगे, ठीक है। और बाकी हमारा जो थियोरेटिकल पोर्शन है हमारा थ्री फोर फाइव यूनिट, तो उनमें से ज़्यादातर हमारे क्वेश्चन आते हैं। तो आपको ये कैलकुलेशन वाला जो पार्ट है वो आपको बस इतना ही करना है, ज़्यादा आपको इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। फॉर्मूले में आपको बता दूंगा कि क्या क्या आपको याद करना है, कौन कौन से क्वेश्चन आने के चांसेस रहते हैं। तो ये था आज का हमारा लेक्चर, और यहाँ पे आके हमारी जो यूनिट नंबर वन है वो हमारी फिनिश हो चुकी है। जो भी इसकी जो चीज़ें बची हुई हैं वो मैं नोट में आपको प्रोवाइड करा दूंगा, तो जाके आप एप्लीकेशन से डाउनलोड कर लेना सारे के सारे नोट्स, ठीक है। तो इस यूनिट का हो गया अंत, अब मिलेंगे नेक्स्ट यूनिट के साथ, यूनिट नंबर टू। तब तक के लिए good bye and take care.